तुफान चक्राया है आपको बता दे कि 135 किलोमेटर की रफ्ता से रिमाल तुफान चक्राया है पश्रिम बंगाल के कई लाखों में तेज बारिश हुई है तुफानी अब आउकी वज़े से कई जगा जो पेड़ है वो भी उखड़े है उसकी तस्मीरें हम आपको टीवी स्क पर दिखा रहे है कई खंटे तक रिमाल तुफान का लेंड़ फॉल चला है तो ये बड़ी अपडेट आपको दे रहा है पश्रिम बंगाल से आपको बता दे कि एक ओर जहां उत्तर भारत में भीशन गर्मिस से लोग जूज रहे है वहीं दूसरी ओर बंगाल की खारी से श पीट का मोती जारी है महसर विबाग के मताबिक रिमाल तुफान 13 किलोमेटर की रफ्तार से आगे बढ़ रहा है और तुफान की गंविरता को देखते हुए पिया मोधी ने भी समंदित विबागों के साथ समिक्षा बाचकी है और अधिकारियों को हालातों पर नजर बनान है वो चकराया है दो तस्वीरे आपके टीवी स्क्रीन पर है पहली तस्वीर देखे कैसे जो पेड़ है वो सड़कों पर गिरे हुए नजर आ रहा है दूसरी तस्वीर जहां पर बारिश हो रही है बाहंचालकों को भी काफी परिशानियों का सामना करना पड़ा तो पश्री मगाल के चकरवाद तुफान रिमाल के चकराने की घटना पार केंद्रे ग्रिया मंत्राले नजर बनाय हुए है अमिश्रा ने सोशल मीडिया प्रेटफॉर्म एक्सपर लिखा चकरवाद रिमाल लेंडफॉल को लेकरके संबदित अधिकारियों से बातचीत की ह जिन इलाकों में चकरवाद का असर हो सकता है वहाँ NDRF की तैनाती की गई है साथी 30 इलाकों से लोगों को सुरक्ष तक शेत्रों में पहुचाया जा रहा है साथी उन्होंने ये भी लिखा मोधी सरकार आपदाव में नियूनतम जनानी के लक्ष को हासल करने के लिए प्रत SDRF के टी में भी तैनात की गई है और आपको हम कुछ तस्वीरे दिखा रहा है जो उस वक्त की है जब रिमाल तुफान का लेंडफॉल पश्यम बंगाल के तटोपस शुरू हुआ था जिसका असर पश्यम बंगाल के कई इलाकों में दिखाई दिया मौसम विबाग के मताबिक इस दोरान करीब 80-100 किलोमीटर की रफ्तार से हवाय चली है और तुफानी बारिश होई है जिसकी वज़े से कई जगह पेड जो है वो उखड गया है तीन तस्वीरे आपके टीवी स्क्रीन पर है कोलकाता की ये तस्वीर देखे तुफान की दस् चालकों को भी काफी परिशानी हुई क्योंकि पेड़ गिरे हुए थे कंट्रोल रूम पुरा रात मोनिटर कर रहा है मिनुसिपलेटी का कंट्रोल रूम जाट इस अलसो विंग ओपन फॉर दा एंटार ताइम दूरेशन अफ दा साइक्लोन और टोटल सिचुएशन का मिनिट टू मिनिट जो सुप सिनियर ओफिसर है उनका सुपर्विशन में प कर दो